तो सॉरी नानामी फैंस, नानामी और हम लोगों के बीच में नहीं रहा। एक सीनियर होने के नाते हम लोगों को बहुत कुछ सिखाया, बहुत कुछ दिखाया भी है उन्होंने। तो नानामी रेस्ट इन पीस, वो जहां भी रहे खुश रहे। तो jjk season 2 episode number हम लोगों के बीच में आ चुकी है। हम लोगों ने सोचा था कि लेट होगा लेकिन नहीं हुआ है, एकदम सही टाइम पर आ गया। हाँ, हालांकि इसका जो एनिमेशन है वो थोड़ा सा डल हो चुका है क्योंकि हम लोगों को पता है मापा ने एनिमेटर के साथ क्या कर रहा है। खैर इसके बारे में हम लोग नहीं जानेंगे, सीधा हम लोग ये देखेंगे कि एपिसोड नंबर में क्या हो गया है। बिना किसी टाइम वेस्ट के हम लोग एक्सप्लेनेशन की तरफ बढ़ते हैं। और गाइस आज मैं फेस कैम नहीं बनाऊं क्योंकि थोड़ा सा जल्दी में हूँ। और हाँ, अगर आप लोगों ने देख लिया तो कोई बात नहीं, और नहीं देखा है तो देख लेना। और हर एक लोगों का हर एक तरीका होता है एक्सप्लेन करने का। तो खैर हम लोग बढ़ते हैं। हम लोगों ने देखा कि यूजी के शरीर में उसका वापस कंट्रोल चले आता है, लेकिन सुकुना अब तक सैकड़ों लोगों को मार दिया था और जो जानकर यूजी को बहुत ज्यादा बुरा लगता है। तो उसके बाद वो स्टेशन के अंदर जाने लगता है और जाते जाते उसे सारी पुरानी बातें याद आने लगता है। तो कैसे अगर वो शुरुआत में मर गया होता ये सब कुछ नहीं होता और कितने लोगों ने उस पर भरोसा किया था, लेकिन फिर भी लोग मारा गया। और इधर यूजी इतादोरी कुछ भी नहीं कर पाया। और अगले सीन में हम लोग स्टेशन के अंदर नानामी को देखते हैं जिसका आधा शरीर जल गया था, लेकिन वो अभी भी अब तक जिंदा है। और वो नानामी अपने आप को समुद्र के तरफ महसूस करता है जहां सिर्फ चारों तरफ सुकून था। और अगले सीन में नानामी जब एक टेलीफोन बूथ के सामने से गुजर जाता है तो तभी हम लोग वहां पर अंदर माहितो को देखते हैं, लेकिन नानामी इतने अपने दिमाग में ख्याल में रहता है कि वो उसे फॉलो भी नहीं करता है। उसके बाद नानामी जब आंखें खोलकर अपनी हकीकत को देखता है तभी उसके सामने ढेर सारे ट्रांसफिगर ह्यूमन खड़े थे। तो वहीं पर नानामी यही सोचते हैं कि मलेशिया एक अच्छी जगह रहेगी, वो वहां किसी बीच के ऊपर घर बनाएगा और वो सब की किताबों को आराम से पढ़ेगा जिन बुकों को उसने खरीदी थी, लेकिन उसे कभी भी टाइम नहीं मिला इसे पढ़ने के लिए। पर अभी तो उसे मेगुमी को बचाना है। लेकिन अभी नानामी बहुत ज्यादा थक गया था, वो पहले ही बहुत कर चुका है। उसके बाद नानामी उन सभी ट्रांसफिगर ह्यूमन को काटने लगता है और इनसे लड़ना भी नानामी के लिए बहुत ज्यादा मुश्किल हो रहा था, लेकिन वो किसी तरह उन सभी लोगों को मार डाल गिराता है और वो खुद को पूरे टाइम उस बीच पर इमेजिन करता है। और तभी उसके हाथ पीठ पर माहितो हाथ रख देता है और तभी इधर यूजी भी वहीं पर पहुंच गया था। और इधर माहितो नानामी से उसकी आखिरी शब्द पूछता है और इधर नानामी हाइबारा का नाम लेकर बोलता है कि पता नहीं कि वो वापस इस काम पे क्यों आ गया। और तभी नानामी को अचानक से उसके सामने हाइबारा दिखाई देने लगता है। और मैं आप लोगों को बता दे तो ये जो हाइबारा है ये नानामी का साथी था जो कि मारा गया है। खैर तो नानामी यही बताता है वो सब नहीं कर सकता, वो यूजी को ये सब कुछ नहीं बता सकता है। और इधर हाइबारा जो होता है वो पीछे की तरफ इशारा करता है, तो अभी नानामी पीछे की तरफ घूमकर देखता है और फिर वहीं पर वो यूजी को देखकर मुस्कुराता हुआ कहता है कि, कि आगे तुम सब कुछ संभाल लेना। और इतना कहते ही माहितो नानामी के शरीर को ब्लास्ट कर देता है और यहीं पर नानामी की मौत हो जाती है। रेस्ट इन पीस नानामी। और इधर यूजी को ये सब कुछ देखकर उसे बहुत ज्यादा शौक लग जाता है और माहितो के ऊपर चिल्लाता हुआ कहता है कि तूने ये सब कुछ क्यों किया। और ये सुनते माहितो कहते हैं कि हे यूजी चिल्लाओ मत, मैं बहरा नहीं हूँ। और इधर यूजी बहुत ज्यादा गुस्से में माहितो की तरफ भागता है और तभी माहितो उसके तरफ से एक छोटा सा ट्रांसपेरेंट ह्यूमन को यूजी इतादोरी की तरफ फेंकता है और जो कि एक बड़ी सी स्पाइक वाली दीवार बन जाती है। लेकिन यूजी इन सारे जो स्पाइक होता है उसे आराम से तोड़ डालता है। तो उसके बाद माहितो अपना और एक टेक्निक का इस्तेमाल करता है और इस टेक्निक में वो एक से ज्यादा सोल को कंबाइन कर सकता है और ऐसा करने से जो ह्यूमन है उन लोगों का साइज और पावर काफी ज्यादा बढ़ जाता है। तभी वहां पर एक बड़ा सा मॉन्स्टर बनता है जो कि यूजी को खाने की कोशिश करता है और यूजी उसके दांत पकड़कर उसे रोक लेता है, लेकिन माहितो उस चीज के मुंह से बाहर निकलता है और यूजी को बहुत जोरदार एक पंच मारता है और इसी वजह से यूजी के चेहरे पर खून आने लगता है। और उसके बाद माहितो अपने हाथ को एक चाकू जैसा बनाकर यूजी पर अटैक करता है, लेकिन उसका जो चाकू है वो ही टूट जाता है और माहितो बोलता है कि अगर वो थोड़ा सा और भी ज्यादा ताकत लगाता तो यूजी का चेहरा कट जाता। तो तभी यूजी माहितो से यही पूछता है कि वो इतने सारे लोगों के जीवन से कैसे खिलवाड़ कर सकता है और यूजी के बात सुनकर माहितो हंसने लगता है और माहितो कहते हैं कि लोगों को मारने के पीछे उसे किसी वजह की जरूरत नहीं है, लेकिन वो फिर भी यूजी को एक डेमो दिखाएगा। और उसके बाद माहितो अपने हाथ को जुनपी के चेहरा जैसा बनाता है और फिर उसे उसी के चाकू से स्टैब करता है और कहता है कि तुम और मैं एक जैसा ही हूँ, जब तक तुम इस बात को स्वीकार नहीं करोगे तुम मुझसे कभी भी जीत नहीं सकते हो। और अभी यूजी इधर बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है और वो माहितो को कहता है कि अभी मैं तुझे मार डालूंगा। तभी उसे नानामी की कही हुई बात भी याद आती है और तभी वो ठंडी दिमाग से सोचने लगता है ताकि वो ये साबित कर सके कि वो एक जुजुत्सु सॉर्सरर है। और माहितो भी इधर यूजी को देखकर उसके हाथ से वो कर्ज एनर्जी को निकलता है और इधर उस मॉन्स्टर के साइज बढ़ने के वजह से वो दोनों एक दीवार की तरफ कुचले जा रहा होता है और इधर माहितो अपने टेक्निक से यूजी को मार नहीं सकता है, इसीलिए उसे यूजी के हार्ट को स्टेप करना होगा। और तभी वो यूजी को पंच मारता है, लेकिन उसके सामने से यूजी गायब हो जाता है। और तभी यूजी भी माहितो के मुंह पे एक कसकर लात मारता है और इसी वजह से माहितो को थोड़ा बहुत तो चोट लगता ही है। और इधर ये मॉन्स्टर यूजी को काटने के और कुचलने की भी कोशिश करता है, लेकिन यूजी उसे फाड़ कर बाहर निकल आ जाता है। और तभी इधर जो माहितो है वो कहता है कि चलो हम लोग अभी राउंड टू शुरू करते हैं। और उसके बाद माहितो अपना जो हाथ है उसे शॉटगन की तरह इस्तेमाल करता है और वो अपने हाथ पैरों को बड़ा कर भी मतलब बड़ा करके भी यूजी के ऊपर हमला करता है, लेकिन यूजी उसके सारे अटैक को डॉज करने लगता है और उसके सारे अटैक से बच भी जाता है। और फिर उन लोगों के बीच में मतलब लिफ्ट के अंदर भी उन लोगों के बीच बहुत सारे समय से लड़ाई होता है और फिर यूजी बाहर आ जाता है और माहितो अपना बड़ा सा हाथ का इस्तेमाल करके उसे कुचलने की कोशिश करता है, लेकिन इधर यूजी अपना पंच का इस्तेमाल करते हुए उसे भी तोड़ डालता है। और फिर माहितो तुरंत ही यूजी से दूर हो जाता है और ये सोचने लगता है कि अगर उससे थोड़ी सी भी चूक हुई यूजी को हाथ वो मारा जाएगा, तो इसलिए वो ज्यादातर अटैक वो ट्रांसफिगर ह्यूमन से ही करवा रहा था और अपने शरीर को ज्यादा खतरे में नहीं डाल रहा था। और तभी इधर यूजी भी समझ जाता था कि माहितो के पास अभी पहले से अभी ज्यादा ताकत है और ज्यादा टेक्निक भी है। और इधर माहितो जो है वो वहां से भाग जाता है और यूजी उसे ढूंढने के लिए निकल पड़ता है। तभी कुछ दूर जाने के बाद ही उसे सामने दो लड़कों को दिखता है और ये दोनों लड़के यूजी को देखकर कहते हैं कि तुम यहाँ से भाग जाओ, यहाँ पर बहुत ज्यादा खतरा है। इधर यूजी को ये लगता है कि माहितो यहाँ से भाग गया और यूजी इन दोनों लड़कों को भी कहता है कि तुम दोनों कहीं पर छुप जाओ, लेकिन तभी अचानक एक लड़के के मुंह के अंदर से माहितो का हाथ बाहर निकल जाता है और वो यूजी को बहुत ज्यादा जोरदार मुक्का मारता है। और फिर माहितो इस लड़के के अंदर से निकलता है और जो दूसरा लड़का होता है उसे वो उसका हथियार बना लेता है। इधर माहितो यही चाहता है कि यूजी वो अंदर से पूरी तरह से टूट जाए और इसीलिए माहितो के पास अभी भी और एक हुक्म का इक्का पड़ा हुआ है। और अभी हमें दो घंटे पहले का सीन को दिखाया जाता है जब ये सभी जो कर्स है वो यूजी को ढूंढने के लिए निकल गया था। और इधर जो रास्ते में ड्रैगन है वो इन बहुत सारे इंसानों को कोई निकल जाता है। और इधर जो जोको है वो अभी भी नहीं चाहता है कि माहितो यूजी को मार डाले। और इधर माहितो अपने शरीर को दो डिवाइड हिस्सों में डिवाइड कर देता है ताकि वो अलग अलग जाकर जल्दी से यूजी को ढूंढ पाए। और वो जोको को वहीं पर अटका देता है, जिस वजह से जोको को बहुत ज्यादा गुस्सा आने लगता है। अभी प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जहां पर माहितो का एक हिस्सा जो यूजी से लड़ रहा है और वही दूसरा हिस्सा ऊपर शिबुया में है, जिसका सामना नोबारा से होता है। और नोबारा माहितो को देखकर पहचान जाता है कि वह वही कर्स है जिसके साथ यूजी की लड़ाई हुई थी। और ये सुनकर माहितो काफी ज्यादा खुश हो जाता है कि वो बहुत ज्यादा फेमस है। और ये सुनकर इधर नोबारा कहने लगते हैं कि वो एक डरपोक की तरह भागने के लिए वो फेमस है। और ये सुनते ही इधर जो माहितो है वो नोबारा को मार डालने की सोचता है। और इधर नोबारा भी उससे लड़ने के लिए तैयार हो जाती है क्योंकि उसने अभी तक यहाँ पर कुछ खास नहीं किया है। और इधर नोबारा ये भी जानती है कि वो उससे माहितो के हाथ से दूर रहना चाहिए। और तभी इधर नोबारा जो है उसका जो पिंस होता है वो माहितो के सर के ऊपर जो दीवार होता है वहां पर जाकर मारता है। और इधर माहितो को लगता है कि, कि नोबारा का जो निशाना है वो बहुत ज्यादा बेकार है, लेकिन इधर जो नोबारा है फिर उस बोर्ड को नीचे की तरफ गिरा देते हैं और दो पिंस को सीधा माहितो के चेहरे के ऊपर घुसा डालता है। तभी इधर माहितो बोलता है कि अच्छी टेक्निक थी लेकिन इसका कोई आसार मुझ पे नहीं होगा। और वो मन में यही सोचने लगते हैं कि ये जो लड़की है ये जरूर यूजी का कोई करीबी दोस्त होगा, तो वो इसकी लाश को यूजी को लेकर जाकर दिखाएगा और जिससे यूजी का आत्मा और भी ज्यादा टूट जाएगी। और तभी ये जो एपिसोड है यही पर खत्म हो जाती है। तो गाइस मैं अभी अभी एनिमेशन के बारे में बात करता हूँ, ये अभी इसका जो एनिमेशन है ये बहुत ही ज्यादा बेकार है। इतना भी ज्यादा बेकार नहीं है लेकिन ठीक ठाक है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि मापा एनिमेटर के ऊपर क्या कर रहा है। एनिमेटर लोग जो ट्वीट भी किया था अभी वो ट्वीट भी डिलेट हो चुकी है, तो समझ सकते हो एनिमेटर के ऊपर क्या चल रहा है। अभी जो नेक्स्ट एपिसोड है शायद वो डिले हो, पता नहीं आगे क्या होगा। खैर अगर आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज यार लाइक कमेंट शेयर कर देना। और अभी से मैं यहाँ पर एनिमेशन एक्सप्लेन करूंगा क्योंकि एनिमेशन मुझे बहुत ज्यादा पसंद है और जिस चीज में तुम्हें पसंद है, जो चीज तुम करना चाहते हो वही करो और सपोर्ट तुम्हें तो मिल ही जाएगा क्योंकि मेरा आर्मी को मैं जानता हूँ। तो खैर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।